हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे एक कप गेहूं के आटे से ऐसा हेल्दी नाश्ता जो आप नाश्ते में, बच्चों के tiffin में, छोटी मोटी पार्टी में आसानी से कम से कम समय में बना सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो इसके लिए हम एक कप गेहूं का आटा लेंगे। ये वही आटा है जिससे हम रोज़ रोटी बनाते हैं और हमारा नाश्ता अच्छा क्रिस्पी बने इसके लिए हम इसमें दो चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल डाल के हमने हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। बेसिकली हमने इसे मोइन किया है। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसमें आधा कप सूजी डाल लेंगे और सूजी डालने से ना हमारा नाश्ता और भी क्रिस्पी बनेगा। और अब इसमें आधा चम्मच Chilli flakes डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच नमक और एक चम्मच के करीब मैंने सफ़ेद तिल लिया है। इससे हमारा नाश्ता बहुत ही सुंदर दिखेगा। और इसमें थोड़ा हरा धनिया डाल देंगे और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस नाश्ते में मैंने वही इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं जो नॉर्मली हमें हमारे घर में मिल ही जाते हैं। और अब इसे हम पानी से भिगो लेंगे और एक बढ़िया सा डो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो हमें इसका एक डो बना लेना है। बस इतना, इस बात का ध्यान रखिए कि रोटी के लिए जितना सॉफ्ट डो बनाते हैं ना, उससे हमें थोड़ा कड़क बनाना है, एकदम सॉफ्ट डो नहीं बनाना है। और पानी भी हमें लगता लगता ही डालना है। तो ये देखिए एक सख्त आटा गूंथ लिया है। तो अब हम इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे ताकि इसकी आटा और जो सूजी है ना वो अच्छे से फूल जाए। तब तक हम इसकी स्टफिंग तैयार कर लेंगे। तो इस नाश्ते के लिए मैंने दो उबले हुए आलू लिए हैं। तो इन आलूओं को हम ग्रेट कर लेंगे। आप आलू को मैश करके भी ले सकते हैं, बस इस बात का ध्यान रखिए कि आलू के जो बड़े बड़े पीसेस रहते हैं ना वो ना रहें। तो देखिए हमने आलू को ग्रेट कर लिया है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर लेंगे। तो ये मैंने एक चौथाई चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर लिया है, यानी ब्लैक काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और ये एक चम्मच मैंने पिज़्ज़ा सीजनिंग लिया है। आप इसकी जगह मिक्स हर्ब या चाट मसाला भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच Chilli flakes यानी कुटी हुई लाल मिर्च। और अब इसमें हम डालेंगे गाजर। गाजर को मैंने बारीक बारीक काट लिया है, आप इसे अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। बारीक कटी शिमला मिर्च। सब्जियों को आप कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने कद्दूकस इसलिए नहीं किया है क्योंकि कद्दूकस करने के बाद सब्जियां जो है ना वो पानी छोड़ देती हैं, इसलिए मैंने इसे बारीक बारीक काट लिया है। और अब इसमें बारीक कटी प्याज डाल देंगे। यदि आप प्याज नहीं खाते हैं तो इस, आप इसे स्किप कर सकते हैं। बारीक कटी हरी मिर्च, हरी मिर्च भी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये थोड़ा ऐड करेंगे बारीक कटा हरा धनिया। और ये थोड़ा मैंने पनीर लिया है जिसे मैंने कद्दूकस करने की जगह बारीक बारीक काटा है, तो आप चाहे तो इसे भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक। तो मैंने इसमें एक चम्मच नमक डाला है। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें सब्जियां ऐड करें या फिर सिर्फ आलू से भी आप ये नाश्ता बना सकते हैं, लेकिन सब्जियां ऐड करने से बच्चों को सब्जियां खिलाना आसान हो जाता है और नाश्ता भी थोड़ा कलरफुल दिखता है। तो देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। मैं टमाटो सॉस पहले डालना भूल गई थी, तो अब हम इसे टमाटो सॉस अभी मिक्स करेंगे। तो ये मैंने ना एक चम्मच टमाटो सॉस डाल देंगे। तो ये मैंने hot and sour tomato sauce लिया है। इससे ना हमारे नाश्ते का टेस्ट बहुत ही चटपटा आएगा। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम इसे थोड़ा सा ढक कर साइड में रख लेंगे। और जो हमने आटे का डो बनाकर रखा था ना, अब हम उसे चेक कर लेंगे। तो देखिए अच्छे से फूल गया है। तो अब हमने इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और इसे थोड़ा मल लेंगे। फ्रेंड्स, यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब इसकी दो बड़ी लोई बना लेंगे। फ्रेंड्स, आप ये नाश्ता गूंथे हुए आटे से भी बना सकते हैं। जैसे नॉर्मली हमें रोटी बनाते हैं ना तो फिर कुछ आटा बच जाता है तो उससे भी आप ये नाश्ता बना सकते हैं। तो इस तरह से हमने दो बड़ी लोई बनाकर तैयार कर ली है। तो अब हम इसकी बड़ी सी चपाती बेल लेंगे। लोई में हम इस तरह से सूखा आटा लगा लेंगे और इसे बेल लेंगे। तो ये देखिए, मैं इसकी मैंने बड़ी सी चपाती बेल ली है। तो इसे मैंने ना ज़्यादा मोटा रखा है, ना बहुत बहुत ज़्यादा पतला किया है। तो इसे ना हम साइड से इस तरह से काट लेंगे। यदि आप बड़ी चपाती बनाते हैं तो आप इसके तीन चार पीस बना सकते हैं और यदि आप छोटी चपाती बना रहे हैं तो आपको एक ही नाश्ते का सिर्फ एक ही पीस बना पाएंगे। इसलिए कोशिश करें चपाती आप जितनी ज़्यादा बड़ी हो उतना उतना ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि आपके एक ही बार में तीन चार पीसेस बन जाएंगे। तो अब हम इसे लंबी लंबी पट्टियों की तरह काट लेंगे। तो देखिए हमारे तीन पीस तीन पीसेस बनकर तैयार हो जाएंगे। तो इस तरह हमने तीन पट्टियाँ बनाकर तैयार कर लिया है। तो इसे ना इन पट्टियों को हम चारों तरफ से पानी लगा लेंगे और अब हम इसमें जो हमने आलू का मसाला बना के रखा था उसे डाल देंगे। तो आलू का मसाला थोड़ा हिसाब से डालें, इतना ही डालें कि जितना हमारे जो पीसेस होंगे ना उससे बाहर ना निकले। और अब हम इसे इस तरह से चपटा चपटा फैला लेंगे हाथों से, इस तरह से शेप दे देंगे। तो अब हम इसे हाथों से इस तरह फैलाएंगे कि इसे चपटा सा एक शेप दे देंगे या चौकोनी इस तरह से शेप दे देंगे। और अब हम इसे इस तरह से पलट देंगे और जहाँ साइड पर हमने पानी लगाया था ना वहाँ पर हम इसे पैक कर देंगे। तो हाथों से इसे दबाते हुए अच्छे से पैक कर लेंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। और आप चाहे तो इस तरह से फोक से डिज़ाइन बना देंगे और फोक से इस तरह से डिज़ाइन बना देंगे ताकि हमारा नाश्ता सुंदर दिखे। तो देखिए एक ही बार में हमने तीन पीसेस बनाकर तैयार कर लिया है। तो इसी तरह हम बाकी भी बना लेंगे। तो देखिए हमारे सभी पीसेस बनकर तैयार है। ये देखिए नाश्ता कितना सुंदर दिख रहा है। यदि आप ऑयली खाना पसंद नहीं करते तो आप इसे स्टीम करके भी खा सकते हैं, लेकिन अभी मैं इसे डीप फ्राई कर रही हूँ। ऑयल को अच्छा गर्म हो जाने के बाद हम इसे डीप फ्राई कर लेंगे। तो ऑयल इसे डीप फ्राई करने के लिए ना एक फैला हुआ पैन ले, कढ़ाई वगैरह में तलेंगे ना तो इसके पीसेस एक साथ में बहुत कम तले जाएंगे। यदि फैला हुआ पैन रहेगा तो उसमें एक साथ में आप काफ़ी पीसेस तल पाएंगे। देखिए एक तरफ से हो जाने के बाद हम इसे पलट लेंगे। तो हमें इसे गोल्डन फ्राई होने तक तलना है। तो इसे दो से तीन बार हम इसी तरह अलटते पलटते रहेंगे। जैसे हमें लगे कि ये इस तरफ से हो गया है तो हम इसे पलट लेंगे। ये देखिए ये गोल्डन फ्राई हो गए हैं। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए हमारा नाश्ता कितना बढ़िया सुंदर बनकर तैयार हुआ है। तो ये देखिए एक कप गेहूं के आटे और आलू से हमने कितना बढ़िया नाश्ता बनाकर तैयार किया है, जिसका टेस्ट बहुत ही चटपटा, क्रंची और यम्मी है। इसे आप छोटी मोटी पार्टी में स्टार्टर की तरह बनाएंगे तो मेहमान तारीफ करते नहीं थकेंगे। बच्चों को tiffin में देंगे तो बच्चे tiffin पूरा फिनिश करके ही लाएंगे। और यदि बारिश में पकोड़े खाकर बोर हो गए हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो हर बारिश में पकोड़े छोड़कर आप यही नाश्ता बनाएंगे। रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Thank you for watching this video.